हलो फ्रेंज निलीमा क्रिशन में आपका फिर से स्वागत है आज मैं आपको ये पैरोट वाली डॉल मेट की डिजाइन बनाना बताऊंगी इसे आप थालब पोश और टेबल मेट की तरह भी इस्तिमाल कर सकते हैं इसी बनाना बहुत ही आसान है इस पैरोट की पैटरन को अग लाइक भी कर सकते हैं तो चलिया शुरू करते हैं तो इसमें ये वाइट कलर से 45 फंदे ले लेंगे ये वाइट कलर को डबल ले करके फंदे ले लेते हैं इसे आप जितना मूटा उन से बनाए उतने ही अच्छा बनता है पतला उन से अच्छा नहीं बनता है पर अगर थाल तो कि इस उसे तरह से एक प्यटर्न बनाये हैं हम यहां से यह तक 45 फंदे हो जो यह तक और यह दो पहला फंदा से यह ngayaggi तो जोड़ा हुआ है तो देखिए यहां से यह 39-39 फंदे में यह ग्रीन कलर लगा हुआ है तो अब यहां से हम लोग बिन्या स्टार्ट करेंगे और 39-39 फंदे में ग्रीन कलर जोड़ेंगे पहले लाइन से इस तरह से इस पहले वाले फंदे को उठा लेते हैं और बाकी फंदे को बिन लेते हैं 28 फंदे तक इसी तरह से बिन लेते हैं यह वाला डॉर्मेट में अगर मैं आपको उनसे जो बना हुआ है उसे गिन-गिन के भी बता भी दो तो उतना याद रखना बहुत ही मुश्किल है लेकिन अगर आपके पास यह पैटर्न मुझूद है तो आप कभी भी किसी भी समय उसे काउंट करके बना सकते हैं तो मैं तो स देखे ये 28 फंद के बिन लेते हैं उसके बार इसमें ग्रीन कलर को लगा लेते यह देखिए 28 फंद यह वाइट कलर से बिन लिए अभी उन्टीफ और 30 बागशल में घुल गरेंगे तो यह तो घुद ना है आँ yeah यहां तक बिन लेते हैं यह देखिए रंत में आ गए हैं इस एक फंदे को छोड़ देते हैं धागा इस तरफ कर लेते हैं यह इसका सीधी साइड बनने वाला है इधर से सारे फंदों को जो हां पे जड़ ऐसा कलर है वैसा बिन लेते हैं इस पैटर्न को अगर आप समझ पर ग्राफ कोपी पर में जितने इतने फंदे के बाद बता रही हूं की कलर लगाना है उसे नोट करते जाएं तो देखिए यह यहां यह ग्रीन कलर जहां पर जैसा है वह ऐसे इस लाइन को बिल लेते हैं यह इसके सीधी साइड बन रही है देखिए यहां पर आ गए है यह धागा को पीछे कर देंगे उल्टे साइड में और यह दोनों ग्रीन कलर के धागे और इस ग्रीन कलर वाले धागे को सामने ले आएंगे क्रॉस करा देंगे और फिर यह जो दो फंदे हैं उन्हें बिल लेते हैं इसके बाद फिर से वाइट कलर से बिल लेते हैं इसे उपर तक बिल लेते हैं ऐसे ही बाकी फंदों को यह देखिए फिर से उपर की साइड आए गये हैं अब फिर से देखते हैं पैटन को यह देखिए यह पहले लाइन में तुम लोग फंदे डाले थे दूसरे लाइन में यह दो ग्रिं का बीने है अब तीसरे लाइन में भी यह उन्तीस ओ तीस फंदे में ग्रीन कलर से ही बिनना है फिर से बिनते वे चले जाएंगे 28 फंदे ही बिनने है यह देखिए यहां प्याग है यह दो फंदे ग्रिन कलर से बिल लेते हैं धागे को इस तरह से क्रॉस करा लेंगे अच्छे से खीच के और बाकी फंदों को इस तरह से उल्टा-उल्टा बिंग देंगे और अंप में फिर से एक फंदा ही छोड़ देंगे इस वाले डोर्मेट को आप 43 फंदे से 46 फंदे तक में भी बना सकते है अब नीचे देख सकते हैं पाटन मेरा ने मेरा करके रखे यह एक रिक्वेस्टेड वीडियो थी कि 45 फंदे में बता हैं इसलिए में इसे 45 फंदे में बता रही हैं कर लेते हैं और यह दिनते भी यहां आगे यह दूसरे फंदे को छोड़ देते हैं इस तरह से दो लाइन बनी हो तो दूसरे फंदे को छोड़ देते हैं अब सीधी यहां तक कर लेते हैं यह रेखिए धागे को पीछे ग्रीन वाला सामने फिर से दो ही फंदे बिन लेते हैं जब इन कलर अलग अलग होगा वहां पर हमेशा धागा को लूजी रखेंगे नहीं तो यह जमा जैसे हो जाएगा शीकूरने लगेगा इसलिए फिर बाकी फंदे को बिन करके यहां उपर तक कर लेते हैं देखिए यह बिन लिये हैं यहां से यह तिन लाइन बिना गया है सीदी साइड से दिख रहा है अब फिर से इसके उटे साइड में आ गया है सामने की तरफ इस पहले फंदे को उठा लेंगे अब देख लेते हैं कि क इतना फंदा बिनना है यहां से आभ यह दो लाइन बन चुका है ऑiche चौथा जो है चौथालाइं बनाना है तो इस में रसाह में टीन ग्रिन कलर का बिनना है यहां पाने गिर गळायाए था न मैं जो से लगा दीएiro यह देखिए 27 फंदे तक बिन लिए 28 फंदा जो वाइट कलर का है उसे ग्रिन कलर से बिन देंगे क्योंकि यहाँ पर तीन फंदे बिनने हैं और यह सामने की तरफ ही धागा बढ़ेगा इसलिए इस तरह से इस सैड से ही लेंगे और फिर बाकी फंदे को वाइट कलर से बिनेंगे और इसे अंध तक बिन लेते हैं और अंध में एक फंदा है छोड़ देना है फिर यह देखिए यहां तक आगे यह तीसरा फंदा देंगे यहां से भी देखिए पहला फंदा में पहला लाइन में फंदे डाले थे इसे भी काउंट करेंगे एक दो तीन चारी चौथा लाइन था जिसमें तीन ग्रीन कलर के फंदे बिने हैं अब यहां सीदी साइड में वैसे ही जैसे पहले बताएं जहां पर जो जैसा कलर है वैसे ही बना लेंगे यहां तक कर लेते हैं इस देखिए बिल लिये इस तरह से अब फिर से यह पांचवे लाइन में आ यहां से यहाँ तक 10ज़ पहेला फंद उठा लेते हैं अब यहां से 9 फंद गिन लेते हैं यह दस ग्यारवां फंद में पैर वाला पैटर्न स्टार्ट करना तो और यहां से चार फंदे बिनेंगे एक दो तीन चार फिर एक फंदा बीच में वाइट कलर से बिनेंगे इस तरह से और फिर से ग्रीन कलर से बिनेंगे चार फंदे दोनों पैर बन गया यहां पर इस तरह से अब यहां से देखिए वाइट कलर का धागा लगाएंगे फिर से और यह वाइट वाले फंदे बिन लेते हैं यह यहां तक क्योंकि अब यह दीरे दीरे पूछ इस तरफ जा रहा हम मैं दिखा रहे हूं अच्छे से यह देखिए इसको सीधी साइड इस तरह हम लोग बिन रहे हैं यह की सीधी साइड इसे इस तरह से हम लोग रख रहे हैं और यह इसका पूछ आफ एस से जा रहा है मतलब इधर से स्टार्ट कर रहें बिनना तो यह ऐसे जा रहा है तो देखिए हर बार यह एक एक फंदा ग्रीन वाला इधर घसकते जाएगा तो इस बार यहां से यह वाला फंदा जो है वाला जो फंदा है यह वाइट वाला इस साइड में उसे ग्रीन कलर से बिनना है और यह और यह और यह यहां तक बिन लेते हैं वाइट कलर से पैर बन चुका है यह पूछ है उसकी तो यहां तक आंगया है यह ग्रीन कलर से एक फंदा बिन लेंगे इधर से वाइट कलर से बिन देंगे के इधर से बिन लिए से बिन लिया से सामने की तरफ आ गए हैं- अब फिर writ यह जो छटा आइञ उसमें बनाना है तो देख फिर से वह से ही है इससे पी तरह से जो 4-4 फंदे बिने हैं पेर के लिए वह है और फिर यहां पे ऐसिस में साथ फंद थे चो अब यहां पे दस फंदे थे बिन लेते हैं इसे यह देखिए यहां पर आगे फिर से इन चाड़ों को बिनना है बीच में एक वाइट कलर से बिनना है अब यहां पर जो साथ फंदे हैं अब यह छे फंदे वाइट के बिनने हैं तभी दिरे दिरे इसका पूछ कि सकता जाएगा यह देखिए छे फंदे बिन लिए अब यह पूछ वाली पैटर्न है तो इसे फिर इस वाइट को ग्रीन से बिन लेंगे और यह अंत का ग्रीन वाला वाइट से बिन लेंगे फिर से बिनते जाएंगे एक फंदा छोड़ देंगे इधर से यह पाचवा फंदा छोड़ देंगे यहां पर और सीधी साइड में जो जैसा कलर है वो ऐसे ही बिन लेंगे अब फिर यहां पर आते हैं फिर बताते हैं इ यहां पर सात्वा लाइन जो बनेगा वो सिछ तो यहां पर देखिए यह 2 लाइन कंप्ट कर लिये चाचार उय आतक्या मज़ा आख कम गया पर यहां तक 12 नहीं लेन है फिड़े गी ओपुद में उप सब्वरीश Technic Games को यहां के आप छे था तो इस भर यहां पर पांच हो गए होंगे देखिया ये पांच होगे है यह फी से बिन लिते हैं तो यह जो दो फंदे ग्रीन के हैं में टेलेंगे अब यहां से फिर से बीच में यह दो फंदे ही रखने तो जो तीन फंदे हैं उन्हें वाइट से बिनना है इस तरह से फिर यह ग्रीन से बिन लेते हैं दो को यह पैर और पूछ के बीच में का फंदा एक एक कमते जाएगा तो ये इस बार यहाँ पे 6 है तो यहाँ पे 5 ही फंदे वाइट से बिनना है ये 5 फिर इसके बाद ये जो वाइट वाला है इसे ग्रिन से बिनना है ये 3 और ये जो एक ग्रिन बचा है उसे वाइट से बिनना है बाकी फंदे को फिर से बिनते जाना है और एक फंदा उदर से छोड़ देना है यहाँ पर इसे देखिए छोड़ देंगे छटा फंदा को और सीधी साइड में जो जैसा कलर ऐसे बिनके फिर से यहाँ पर आ जाते हैं यह देखिए सीधी सैट से भी बना लिये हैं अब यह देखिए यह तीन लाइन तो लोग इस तरह से कंप्लीट कर लिया याने कि यहां तक कंप्लीट कर लिये हैं अब फिर से यहां से सेम ही है यहां से एक दो तीन उपर और तीन लाइन सेम टू सेम दो दो फंदे पैर का बना जाएगा इदर ही इगास pakि सकते जाएगा तो इसे कर लेते हैं यहां से और तीन लाइन बना लेते हैं यह देखिए इसका यह जो पैर और पूछ पती यह बन गया है अभी ग्यारवे लाइनसे इसका बॉरिस टार whole रहा है तो यहां तक फिर से 12 फंदे ही थे तो 12 फंदे फिर से उल्टी साइट से बिन लेते हैं यह देखे यहां पे आ गया है यहां से इसका पैर स्टार्ट होने वाला है यहां से अब 11 फंदे बिनने हैं तो एक दो यह 11 और यह जो एक ग्रीन कलर का फंदा रह गया है उसे वाइट कलर से बिनना है फिर से जो फंदा है बिन लेते हैं वाइट कलर वाला और एक फंदा फिर से छोड़ देंगे और सीदी साइड में जहां जो जैसा कलर हो इसे बिनके फिर से यहां पर आ जाते हैं यह देखिए बिन लिए अब यहां से देखिए पैटर्न को यह ग्यारवे लाइन में यहाँ पे ग्यारा फंदे बिने थे बारवे लाइन में ग्यारा फंदे बिनने के बाद फिर से ग्यारा फंदे बिनने है अब इधर से यह एक एक फंदा कमता जाएगा ग्रीन वाला वाइट होता जाएगा और इधर से वाइट वाला ग्रीन होता जाएगा तो यहां पर देखें में बाहुए लाइन में यह ग्यारा फंदे बिने उसके बाद ग्रीन वाला लगाएंगे तो कर लेते हैं इसे यहां से इस बार ग्यारा फंदा बिनना है का यहाँ जो एक बार फंदे हो से ग्रीन में कंवर्ट करना है इस तरफ से इस सामने के शे कर्च छोड़ राए इससे ग्रीन वाला फंदा वाइट काुते जाएगा तो यहां से काऊंट करके क्यारा फंदा ही बिनने है ये ग्यारा ये जो एक फंदा है उसे वाइट से बिनेंगे बाकी फंदे को वाइट से बिनते हुए आंत में फिर से एक फंदा छोड़ देते हैं सीधी साइड में जहां पर जो जैसा कलर है वैसे बिन लेते हैं अभी यहां पर हैं लोग यह 12 लाइन बन गया है यह 13 लाइन बनने वाला है दस फंदे चूटेंगे देखिए एक दो तीन चार पांच छे चाथ आठ नो दस देखिए दस फंदे के बाद यह स्टार्ट हुआ है तो इसी तरह यह भी 13 लाइन में इसी तरह समय को 18 लाइन तक बनाना है जब यह सामने में यहां पर सामने में पांच फंदे रह जाएंगे देखिए यहां पर यह देखिए यहां पर एक दो तीन चार यहां पर भी लाइन है चार यह पांच जब यह पांच फंदर रह जाएगा तब हम लोग यह जो एक एक फंदर इदर बढ़ा रहे हैं वो नहीं बढ़ाएंगे यहां पर रूख जाएंगा 18 लाइन पर तो इतना कर लेते हैं उसके बाद दिखाते हैं ये देखिए इसे खिसकाते हुए यहां तक आग एक एक फंदा इधर करते हुए तो अभी यहां पर देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ साथ लाइन इस तरह का गिरिंद का बना लेकिन हम लोगों बनाना है आठ लाइन क्योंकि य यह देखिए बिन लिये हैं यह जो छटा फंदा है उसे ग्रीन कलर से बिन लेंगे और बाकी 11 फंदे यहां से जो बिन रहे थे उसे बिनेंगे यह दागा खीच के लिए रहे हैं उसे थोड़ा लूजी ले और हो सके तो इस तरह से ले तो वह उठा उठा जैसा नहीं लगीगा पैरोट वाला पैटर्न इस तरह से ले ले यह देखिए यहां तक भी लेंगे यह आंद का फंदा वाइट से बिन लेंगे इधर में बिंते वे जाएंगे और यह वाला फंदा छोड़ देंगे ऑने सेमी रहता है एक एक फंदा ही छोड़ना है इसे छोड़ लेते हैं और सीड़ी साइड में इसे बिन करके वापिस यहां आ जाते हैं उसके बाद बताते हैं यह देखिए यहां से यह कंप्लिट कर लिए है मतलब की नीचे में डायगराम में दिखाते हैं अब देखिए अभी यहां पे हैं हम लोग अब यहां से अठार वा लाइन तक बन गया है अब यहां से इधर कर जो एक फंदा वाइट वाला गृण कर रहे थे वह नहीं करेंगे इसे यहां ही पर ऐसे अब हर लाइन मे पच पच फंदे ही रहेगा यह जो इसके चॉंच निकली है वहां तक